Hi everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो दिन है आज बुधवार और टाइम जो है सुबह के पाँच बज रहे हैं। ये देखिए, तो उठ गई थी मैं चार बजे ही और नहाना धोना झाड़ू पोछा सब कुछ हो गया है। पहले उठ के जो है झाड़ू पोछा ही कर लिया, उसके बाद नहाने चली गई और अभी चल रही हूँ किचन में। पूजा वगैरह ना बाद में करूँगी क्योंकि आज जो है वो है पितृ विसर्जन, पितरों की विदाई है, तो उसमें थोड़ा बहुत खाना मतलब साफ़ सुथरा बनाना होता है तो और खाना थोड़ा जल्दी चाहिए भी होता है यहाँ पे, तो पहले खाना वाला काम कर लेती हूँ। वैसे तो आज दो अक्टूबर है, गांधी जयंती है, तो बंदी है, लेकिन इनको जाना है हॉस्पिटल। वो आ, क्या है, झंडा फहराया जाता है आज भी ना, दो अक्टूबर को भी, तो उसी के लिए जाना है, तो हो सकता है एक आध दो घंटे लग जाए। तो मैं सोच रही हूँ ना कि पहले जो है ये खाना वाला काम ख़त्म कर लेती हूँ, उसके बाद जो है फिर पूजा वगैरह करूँगी। तो चलिए चलते हैं किचन में।
तो आ गई हूँ किचन में और कर ले रही हूँ किचन की क्लीनिंग। तो रात में क्लीनिंग हो गई थी, बस यहाँ पे कपड़ा जो है मार ले रही हूँ। तो पूजा वगैरह कुछ रहता है ना, तो होता है कि मतलब एक बार सुबह किचन को साफ़ करके मतलब कपड़ा मार लेना चाहिए, भीगा हुआ कपड़ा, उसके बाद ही स्टार्ट करना चाहिए। तो बस ऐसे ही पोंछ दे रही हूँ। उसमें का जो है गैस का जो स्टैंड वगैरह चूल्हे पे के था वो सब मैंने नहीं लगाया था रात को, सिर्फ एक लगाया था, उस पर दूध गर्म किया था, बाकी नहीं लगाया था। तो बस यहाँ फ्रिज से दूध भी निकाल के एक तरफ इधर साइड में रख दे रही हूँ। वैसे तो इधर रखती हूँ रोज़, लेकिन आज इधर रख रही हूँ इधर, क्योंकि ना पानी वगैरह साफ़ मैंने ले आया है आ, खाना बनाने के लिए। आ, आज पूरा मतलब साफ़ ही बनेगा, जब तक चढ़ नहीं जाएगा, पूजा हो नहीं जाएगी तब तक जो है नहीं जूठा होगा। तो चने की दाल मैंने रात को भिगा दी थी, तो बस उसको धो के अच्छे से कुकर में डाल दिया है और अभी इसको चढ़ा दूंगी। इसको ना होने में थोड़ा टाइम लगता है, इसी में सबसे ज़्यादा और चीज़ें जो है मतलब और तो बस वही चावल और बड़े बनाने, उड़द दाल के बड़े, तो उन सब में टाइम उतना नहीं लगेगा जितना कि इसमें लगेगा, बहुत टाइम लगता है गलने में। तो इसीलिए सबसे पहले रख दे रही हूँ कि बाकी की चीज़ें जब तक बनाऊँगी करूँगी ना तब तक ये हो जाएगा। तो बस यहाँ पे साफ नमक और हल्दी ये सब जो मैंने जिउतिया वाले दिन नौमी श्राद्ध पे सब निकाला हुआ था, पैकेट खोला था, तो उसी तरह इसको जो है इस डब्बे में रख दिया था। और ऐसे भी ना मसाले वाले डब्बे में जैसे धनिया हल्दी ये सब भरती हूँ और नमक, तो जो बचता है इसी डब्बे में करके रख देती हूँ, क्योंकि पूरा पैकेट तो आता नहीं एक बार में। तो बस यहाँ पे साफ़ हल्दी नमक और तेल भी अलग से इस समय रखा हुआ है, जो पुराना वाला जिससे मैं आ, तेल डालती थी उसी में तेल भर के रखा हुआ है, तो उसी से तेल भी डाला है। मतलब जो चीज़ें डेली इस्तेमाल हम करते हैं किचन में, उन सब चीज़ों से नहीं बनाना था, बिल्कुल साफ़ सुथरा ही बनाना है।
तो दाल रख दिया है और अभी यहाँ पे ये उड़द दाल को भी मैंने अच्छे से धो लिया है। ये घर की दाल है तो इसलिए मैंने मार्केट से नहीं मंगाया, नहीं तो मार्केट में ना धुली हुई दाल मिलती है तो फिर उसको सिर्फ भिगा के तुरंत बनाना होता है। लेकिन जब घर का था तो मैंने सोचा क्यों ही मंगाऊँ, थोड़ा सा मेहनत बचाने के लिए ना फिर ये रह जाता है। तो और दालें वगैरह है ना, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा दिन तक रखना भी सही नहीं होता है। वैसे एक बार उड़द दाल ना मतलब अगर दो तीन के जी भी हो गया, दाल निकल गया घर में, तो फिर वो साल भर चली जाता है, इतना ज़्यादा तो कुछ इसका बनता नहीं है। तो बस यहाँ पे धो के पीस लिया है और अभी आधा ही पीसा है क्योंकि सिर्फ नमक डाल के थोड़ा सा मतलब यहाँ पे चार पाँच बना दूँगी, बाकी और जो है बाद में चढ़ाने के बाद आ, वो करके अदरक लहसुन मिर्च ये सब डाल के उसको पीस के फिर से जो है बनाऊंगी। तो यहाँ पे सिर्फ जो है पाँच ही डाला हुआ है और चढ़ता वैसे निकलता जो है तीन ही है, लेकिन मैंने पाँच डाल दिया कि जैसे होता है ना कि बाहर डाल दिया जाएगा गाय को कुत्ता को ऐसे मतलब डाल दिया जाएगा। तो सिर्फ नमक सादा मिलाया हुआ है, बाकी इसमें कुछ नहीं है। और वही सरसों का तेल कढ़ाई में डाल के इसको फ्राई कर ले रही हूँ। इधर जो है आम की पत्तियाँ मंगाई थी मैंने, तो इसका जो है वो बन रहा है, मतलब इसी पे खाना निकाला जाता है। आ, उस वाले दिन नौमी श्राद्ध के दिन तो मैंने जो है उसका तोरी नेनुआ का पत्ती था उस पे निकाला था, और आज जो है ये आम का पत्ती मंगाया हुआ है मैंने। तो बस सींक अगरबत्ती वाली जो सींक बचती है ना उसी को ले आई और उसी से दो दो एक में कर दिया। तो थोड़ा थोड़ा ही बस निकालना होता है तो उतने पे आ जाएगा। और यहाँ पे ये बड़े हो गए हैं, इसको भी ना थोड़ा अच्छे से पकाना होता है क्योंकि बाहर से तो ये पक जाता है लेकिन अंदर ना थोड़ा अगर जल्दी तेज़ आंच पे पका लिया जाता है ना तो अंदर कच्चा रह जाता है। तो बड़े छानने के बाद यहाँ पे जो है इसी जो बनाया हुआ है दोना पत्तल, तो इसी पे चावल थोड़ा थोड़ा और दाल बहुत थोड़ा थोड़ा निकाल ले रही हूँ। और एक एक बड़े तीन पे ही रखा जाता है, मतलब जैसे जैसे मुझे पता है जितना लोग बताते हैं, देखा तो मैंने है नहीं आ, क्योंकि मम्मी के साथ मैंने ये सारी पूजा नहीं की है मैंने, तो जैसे गांव घर के लोग बताते हैं वैसे वैसे करती हूँ और बहुत ही मन से करती हूँ, बहुत ही श्रद्धा के साथ ये सारा कुछ मैं करती हूँ कि घर में सुख समृद्धि बनी रहे, शांति बनी रहे। होता है ना कि ये सारी चीज़ें परंपराएं निभाने से जो भी हैं वो सब करने से ना घर में सुख शांति समृद्धि बनी रहती है। थोड़ा सा मेहनत होता है, थोड़ा सा काम का प्रेशर ज़्यादा हो जाता है, लेकिन अच्छा लगता है। ऐसा नहीं है डेली तो कुछ मतलब इस तरह की चीज़ें रोज़ नहीं करनी है, कभी-कभी करनी होती हैं, तो बहुत ही मन से दिल से मैं ये सारा कुछ करती हूँ। तो बस वो सब चढ़ाने के बाद मैंने फिर बड़े बनाए, उसमें लहसुन अदरक ये सब जो है पीस के बनाए, सबको नाश्ता दिया और नाश्ता वगैरह देने के बाद फिर मैंने पूजा करी सुबह की और फिर खाना पीना हुआ। तो अब भी ना जो है करीब ढाई तीन बजे का टाइम हो रहा है, मतलब आधे घंटे एक घंटे रेस्ट भी हो गया है, क्योंकि सुबह मैं जल्दी उठी थी ना। आजकल हो रहा है कि मतलब काम बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, दो तीन दिन से मतलब काम इतना ज़्यादा, साफ़ सफाई सब कुछ चल रहा है ना, तो थकान भी बहुत हो रही है। तो थोड़ा सा मैं मतलब रेस्ट कर ली, सो ली कि थोड़ा सा एक घंटा अगर आराम कर लूँगी ना तो फिर से जो है काम अच्छे से कर पाऊँगी। तो बस यहाँ पे लग गई हूँ मंदिर की सफाई करने के लिए, क्योंकि और सारी चीज़ें तो हो गई हैं, किचन कर लिया, घर भी कल पूरा कर लिया, अब ये मंदिर रह गया है। कल से नवरात्रे है, मतलब गुरुवार से, तो आज मतलब पूरा मुझे रात तक मंदिर जो है साफ़ सफाई सारा कुछ इसका कंप्लीट करना है कि कल सिर्फ पूजा करना रह जाएगा। तो इसी नवरात्रि में डीप क्लीनिंग होती है मंदिर की। वैसे तो बाकी नीचे नीचे सफाई हमेशा ही होती रहती है, लेकिन डीप क्लीनिंग जो होता है ना वो मैं नवरात्रि में ही करती हूँ, दोनों नवरात्रि में। तो ऊपर अलमारी पे जो भी सामान वगैरह रखा हुआ था इसको नीचे इधर टेबल पे किया, और टेबल पे जो भी भगवान जी के फ़ोटो वगैरह थे उनको बाहर अभी कर दिया है। तो अलमारी का पहले पोंछ के अच्छे से सारा सामान पेपर वगैरह चेंज करके उस पर लगा दिया है। उसके बाद यहाँ पे नीचे की सफाई स्टार्ट करी है। तो यहाँ से भगवान जी लोग की मूर्ति तो हटा ही दी थी, नीचे जो डब्बे वगैरह रखे ना बाहर भीतर करने से ना काम बढ़ जाते हैं, टाइम बहुत ज़्यादा लगता है। तो कोशिश ये करनी चाहिए ना कि इधर उधर सामान करके जो है अगर हम सफाई कर पाते हैं ना तो वो सही रहता है, उससे ना थोड़ा मेहनत कम लगता है। लेकिन फिर भी इतनी छोटी जगह है ना, बहुत कम जगह है इसमें, तो मुझे सारा कुछ हटाना ही पड़ा। बस ये तीन चार डब्बे जो थे उनको छोड़ के बाकी सारा कुछ हटा ही दिया। ये होता है ना कि चलो इसी बहाने कम से कम एक एक चीज़ अच्छे से साफ़ हो जाएगी। अब जब कर ही रही हूँ तो एक बार अच्छे से कर ही दूँ, क्योंकि फिर ना टाइम मतलब इतना ज़्यादा समय निकालना daily routine में बड़ा मुश्किल हो जाता है। त्योहारों के बहाने ना समय मतलब निकल ही जाता है। ऐसे तो हम सोचते रहेंगे ना कि आज करेंगे कल करेंगे, समय नहीं मिलता। और देखिए त्यौहार के टाइम क्या होता है, कल है पूजा तो आज किसी भी कीमत पे इसको कंप्लीट करना ही करना है। और काम हम लेट करें चाहे लेट तक जगें कुछ भी करें, लेकिन पूरी सफाई आज कर ही देनी है। तो ये चीज़ रहती है। तो बस झाड़ू लगा लिया है, ऊपर झाले वगैरह जो भी थे उनको ख़त्म मतलब हटा लिया है झाड़ू से। और मंदिर का भी झाड़ू मैं अलग ही रखती हूँ, यहीं पे मंदिर में ही रहता है। दरवाजे के पीछे जो है हैंगर बना हुआ है तो उसी पे जो है यहाँ का झाड़ू उसी पे हैंग कर देती हूँ। और वो झाड़ू ना सींक वाला या ये जो कुश का या किसी चीज़ का बनता है जो हम इस्तेमाल करते हैं घर में, वो ये नहीं है, ये प्लास्टिक वाला है। तो इजी गोइंग इसमें रख देती हूँ। तो बस उसके बाद कपड़ा जो मंदिर में रहता है पोंछने के लिए उसको भिगाया और अच्छे से पूरा पोछा वगैरह सब कुछ लगा लिया, दरवाजे भी पोंछ लिए। फिर से दोबारा इसको धो के मतलब एक ही कपड़ा लिया है, इसको दो तीन बार जैसे धो के ना फिर सारी चीज़ें मैं पोंछ रही हूँ कि बहुत ज़्यादा कपड़ा न लगाना पड़े। एक बार पूरा नीचे दीवार वगैरह दरवाजे पोंछे, फिर गई धो के आई तो उसके बाद यहाँ पे ये टेबल वगैरह पोंछ ले रही हूँ। नीचे का तो पोंछ दिया है, ऊपर का रह गया था तो अब नीचे जो है ना पेपर लगा के ये सारे डब्बे रख दूँगी क्योंकि नवरात्रि में ना थोड़ा सा धूप दीप ज़्यादा होता है ना तो आ, मतलब ये काला काला सा तो ज़्यादा लग जाता है। तो इस टाइम पे ना पेपर वगैरह लगाना सही रहेगा। फिर नवरात्रि बाद जब सफाई होगी, एक बार नवरात्रि के बाद भी फिर से सफाई करनी पड़ती है, लेकिन इस तरह से नहीं होती है, मतलब कुछ चीज़ें साफ़ करनी पड़ती हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा मतलब अखंड ज्योत वगैरह है, कपूर है, दोनों टाइम आरती ये सब होता है ना, तो थोड़ा सा मतलब काला काला सा हो जाता है चारों तरफ। तो बस यहाँ पे पेपर वगैरह सब कुछ लगा लिया, ऊपर भी मैंने कपड़ा बिछा लिया है, दूसरा पुराना वाला हटा दिया है और अभी यहाँ पे भगवान जी लोग को रख दे रही हूँ। माता रानी को जो है कल सुबह अलग मतलब माता रानी की चौकी लगेगी तो कल जो है वो होगा, अभी मैंने यहीं पे रख दिया है। तो बस यहाँ पे ये जो ऑर्गेनाइज़र है प्लास्टिक वाला, इस पे से भी सारा सामान हटा के अच्छे से इसको पोंछ ले रही हूँ। तो इसको ना भी मैंने कुछ दिन पहले धुला हुआ था, लेकिन वही है कि बहुत जल्दी मंदिर में रखने से ना मतलब सामने की चीज़ें तो ठीक है साफ़ हो जाती हैं, लेकिन अगर जहाँ हमारा हाथ नहीं पहुँचता है ना वहाँ पे बिल्कुल गंदा सा काला सा हो जाता है। अभी मैं धोती इसको ना तो फिर सुखाना, सामान रखना टाइम थोड़ा सा लग जाता है, इस वजह से धुला नहीं कि चलो धोने वाला काम, इसको तो मैं कभी भी बीच बीच में धो देती हूँ, जैसे कि बस सामान डब्बे हटाए और इसको धो दिया, तो ये काम होता रहता है। तो इस वजह से आज नहीं करा कि आज जो है इसको अच्छे से मैंने पोंछ दिया है। वैसे भीगे वाले कपड़े से ना खूब बढ़िया से रगड़ रगड़ के अच्छे से पोंछ दिया है, बिल्कुल भी कहीं कुछ भी दाग वगैरह नहीं है। उसके बाद डब्बों को भी अच्छे से पोंछ लिया है मैंने। तो इसे भी मैं सामान वगैरह ख़त्म होता रहता है ना तो मैं धोती रहती हूँ, धो के फिर उसको भरती रहती हूँ। तो जो रूटीन मेरा किचन में होता है वही सेम रूटीन मंदिर में भी होता है, मतलब सफाई वैसे ही होती है। तो बर्तन देखिए उस कितने निकले हुए हैं, बहुत सारे बर्तन हो गए। और घर के बर्तन मतलब किचन के बर्तन साफ़ करना उतना मुश्किल नहीं है, लेकिन पूजा के बर्तन साफ़ करने ना मतलब बहुत मेहनत वाला काम है। तो यहाँ पे मैंने पीताम्बरी, नींबू, विम जेल तीनों को लिया है और मतलब जो जैसा जितनी गंदगी है बर्तन में उस हिसाब से सबको साफ़ कर रही हूँ, क्योंकि पीतल के बर्तन है ना, साफ़ करके रख भी दो तो रखे रखे वो काले पड़ जाते हैं, ख़राब से हो जाते हैं, तो फिर से उनको उतनी ही मेहनत लगा के साफ़ करनी पड़ती है।
तो बस यहाँ पे सारा बर्तन वगैरह मैंने धो लिया है देखिए, और कितना एकदम चमक रहा है।
हम्म।
तो नींबू और पीताम्बरी का मतलब है कमाल ये, खूब अच्छे से रगड़ रगड़ के मैंने साफ़ किया है पूरा और बहुत ही अच्छा लग रहा है।
क्या? हम्म।
कितना सारा बर्तन निकल गया है ना। होता है कि हम पूजा ही करते हैं, मतलब इतना यूज क्या ही करना, लेकिन फिर भी देखिए इतना सारा बर्तन निकल गया। तो बस मंदिर में ला के मैंने रख दिया है और मंदिर की पूरी सफाई सब कुछ हो गया। यहाँ पे जो है कल के लिए सामान वगैरह भी आके जो है रख गए हैं। तो सामान ना आ, कल ही आ गया था, कल शाम को ही आ गया था, क्योंकि आज जो है वही मार्केट वगैरह बंद ही थे। शाम को शायद खुला, लेकिन सुबह के टाइम ना चारों तरफ सब कुछ बंद ही था दो अक्टूबर की वजह से। तो सामान मैंने कल ही मंगा लिया था कि एक दो जो रहेगा शाम को आज आ जाएगा, नहीं तो बाकी सारे सामान कल ही आ गए थे। यहाँ का पर्दा वगैरह हटाया है, उसको धुलूँगी बाद में। छोटे छोटे कपड़े जो थे उनको धो लिया है, बाकी जो बड़े हैं ना उनको रखा है, बाद में धुलूँगी क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा हो गया, शाम का टाइम हो गया अभी ये सारी सफाई करते करते। तो वो सब मैं रात को देखती हूँ, टाइम मिलेगा, ये सब रखा हुआ है तो वो सब मैं रात को करूँगी। तो बस ये ज़रूरी काम बहुत ही ज़रूरी आज का था, और जब तक हुआ नहीं था ना मुझे टेंशन हो रही थी कि जल्दी से हो जाए, जल्दी से मैं ख़त्म कर लूँ, नहीं तो बहुत ज़्यादा लेट हो जाएगा। तो अभी फ़िलहाल हो गया है, तो अब चल रही हूँ किचन में अब शाम का खाना वगैरह बनाने। तो वीडियो का एंड भी यहीं पे कर रही हूँ। व्लॉग आज का कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। टाइम देखिए साढ़े छः शाम के बज रहे हैं। तो bye bye, thanks for watching.